नमस्कार दोस्तों क्यान की बात YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे आप से PUBG and Firifier के बारे में कि PUBG की और Firifier की कितने इंकम होती है और साथी साथ PUBG और Firifier में से कौन से game चाइनीज है और मैं थोड़ा आपको डीटिल में समझाने की कोशिश करूँ हूँ तो वीडिया को एंड तक पूरा देखें दोस्तों तो दोस्तों जैसा कि आपको पता ही है इस वक्त तो पबजी बैन हो चुकी है इंडिया में राइट लेकिन फिर भी इस टाइम पे पबजी लोग खेलते हैं वीपियन की जरिये क्योंकि लोगों में पबजी का जो एक गेमप्ले खेलने का पागल पन है वो बहुत ज़्यादा हो चुका है और जब से पबजी बैन हुई है उसके बाद से तो फिरी फायर ही फिरी फायर है हर जगा लेकिन मैं आपसे तब की बात करूँ है जब फिरी फायर और पबजी दोनों एक साथ थे और काफी कॉंपटिशन चलता था दोनों का तो दोस्तों एक टाइम पे पबजी का जो लोडिंग था वो था प्ले स्टोर पर 500 मिलियंग प्लस तो दोस्तों क्या यह सच है जी नहीं दोस्तों तो यह एकदम गलत बात है तो जब लास्ट में पुब जी बैन हुआ था उस टाइम पर जो पबजी की डाउनलोडिंग थी वो थी 2,000 मिलियंग प्लस एंड उस टाइ तो दोस्तों ये तो आप जानते ही होंगे कि इन दोरों गेम्स को बनाया किसने हैं अगर दोस्तों नहीं जानते हैं तो चलिए मैं आपको बता लेता हूं तो दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूं कि PUBG किस जखती ने बनाया था उसका नाम है Brandon Lee इन्होंने South Korea की Bluehole Company नामक के साथ मिलकर इन्होंने PUBG बनाया था और दोस्तों अगर Free Fire की बात की जाए तो Free Fire को जिस कंपने ने बनाया उसका नाम है बलकि Play Store पे Publish किया है सरिफ तो दोस्तों Free Fire को बनाया था ट्रिपल वन डोट्स स्टूडियो कंपनी नामक ने तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इन गेम्स के मालिक के बारे में तो PUBG के जब इंडिया में जब इस टाइम पे PUBG थी तो उस टाइम पे जो मालिक थे वो थे चंगम किंग जो कि उस टाइम के PUBG के CEO थे और अगर Free Fire की बात की जाए तो Free Fire के जो मालिक है वो है फोरेस्ट ली जो कि बहुत बड़े बिजनसमेन है और ट्रिपल वन गरीना इनहीं की कमपनी है दोनों तो दोस्तों अब बात करते हैं कि PUBG जब आप ओपन करते हैं तो उसमें साफसा पहले आता है 10 सेंड लिखा हुआ राइट जब आप Free Fire ओपन करते हैं तो उसमें गरीना लिखा आता है तो इसका मतलब क्या है कि आपको पता है दोस्तों अगर पता है दोस्तों तो आप कमेंट में लिखके बतासकते हैं तो चलिए दोस्तों हम आगे बढ़ते तो बतारा चाहँगो जैसे कि ब्रेंडनल ली ने ब्लू होल कंपनी के साथ मिलकर PUBG को बनाया था और ले बाद में एक चाइनिज कंपनी के साथ हाथ मिला लिया था और टैंसेंड नाम की एक कंपनी थी जिस टैंसेंड ने काफी अच्छा पूस्ट दिया था पब जी खो और काफी ज्यादा उस टैम पे ट्रेंडिंग में आई थी पब जी और दोस्तों यह जो आप इतना फेमस पब जी को अब तक यह टैंसेंड की वज़े से ही इतना फेमस थी तो दोस्तों टैंसेंड का पब जी में एक बहुत बड़ा योगदान है और अगर दोस्तों हम यहीं बात करें फिरी फायर की तो फिरी फायर का जो पूरा नाम है वो है गरीना फिरी फायर और इस गेम का न क्योंकि दोस्तों गरीना एक ऐसी कंपनी है जो बड़े से बड़े गेम को हर प्लैटफोर्म पे पब्लिश करती है जैसे एक्जामपल के तोर पर आप ले लोग कॉल अफ ड्यूटी लीग ओफ लीजेंड्स ये सारी गेम भी गरीना द्वारा ही प्ले स्टोर्ट पे दोस्तों क्या आपको पता है कि पब जी और फिरी फायर में दोनों में से पहले कौन सा गेम आया था बहुत से लोगों को पता होगा राइट कि फिरी फायर या पब जी में से दोनों में से पहले कौन सा गेम आया था लेकिन दोस्तों जिनको नहीं पता मैं उनके लिए बता मार्च 2017 और ठीक 6 मैने बाद लॉण्च हुआ था 30 सेटमबर 2017 को फ्रीफायर जो की एक मुवाइल गेम है और अगर हम बात करें दोस्तों PUBG मुवाइल की तो PUBG मूबाइल जो है फ्रीफायर के लॉंच तो दोस्तों किया आपको पता है पब जी और फ्री फायर में इन दोनों गेम में से सबसे ज्यादा पैसा कौन कमाता था पहले जिस टैम पे पब जी इंडिया में था तो दोस्तों मैं सरिफ यहां पर पब जी मुबाइल के अर्निंग रखूँगा राइट एक तरह फ्री फाय करोड रूपे एंडर पर मंत की जो अर्निंग होती थी तो दोस्तों अब बात करते हैं फ्री फायर के अर्निंग की राइट तो फ्री फायर की आर्निंग होती थी वह थी साड़े 90 करोड रूपे जो की पब जी से कम है एंडर मंतली अगर इंकम की बात की जाये वो थी 285 करोड रूपे एंड टोटल रिवेन्यू की बात की जाए तो वो थी 7000 करोड मात्र और वो इतनी कम इसलिए थी इसके पिछे का भी मैं आपको रिजन बता देता हूँ दोस्तों तो दोस्तों कुछ ऐसा हुआ था कि PUBG जब लॉंच हुआ था तो वो शुरू के 3 महीने में ही इतना ज़्यादा वाइरल हो गया था कि लोग इसको इतना ज़्यादा खेलने लगे थे लेकिन फ्री फायर के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ फ्री फायर जब लॉंच हुआ तो फ्री फायर के 8-9 महीने बाद ये गेम थोड़ा वाइरल हुआ और तब लोग इसे खेलने लगे और फिर भी बहुत कम लोग इसमें पैसा इंवेस्मेंट करते थे लेकिन दोस्तों अब ऐसा बिलकुल नहीं है अब बहुत मैक्सिमम लोग इस गेम में पैसा लगाते हैं और इसके पीछे का एक कारण और भी है कि जो पब जी का जैसे रोयल पास होता है वो बहुत ज़्यादा महंगा होता है अकोर्डिंग टू फ्री फायर के इलाइट पास से और इसी लिए लोग फ्री फायर में कम पैसे में अपना काम चला लेने लगे और जब कि पब जी का जो रोयल पास है जो बगएरा बगएरा कोस्टूम बगएरा है वो काफी ज़्यादा महंगी होती है लेकिन फिर भी लोगों को इतनी लट लग चुकी थी गेम की लोग तब भी उसको परचेस करते थे और इसी वज़ास से कहीं न कहीं फ्री फायर से पबजी की अर्निंग थोड़ी जादा थी तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें दोस्तों ऐसे ही इंटरस्टिंग वीडियो में लाता रहता हूँ